आइए अब देखते हैं टॉपिक 3.13 Kirchhoff's Rules या फिर किरचॉफ्स लॉ। देखिए, नॉर्मली जो इलेक्ट्रिक सर्किट्स होती है वो बहुत सारे रजिस्टर्स और सेल्स, कैपेसिटर वगैरह से इंटरकनेक्टेड होती है और वो कॉम्प्लिकेटेड वे में इंटरकनेक्टेड होती है। ऐसे सिचुएशन में हमने जो अभी तक सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन के जो इक्वेशंस लिए रजिस्टर्स के लिए, वो इनफ नहीं है, मीन्स कि वो काफ़ी नहीं है। इससे हम करंट और पोटेंशियल फाइंड नहीं कर सकते हैं। इतनी कॉम्प्लेक्स सर्किट्स होती है, इसके बारे में हम आगे देखेंगे। तो ऐसी सर्किट्स में, ऐसी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स में हमें ओम्स लॉ के अलावा, सीरीज और पैरेलल कनेक्शन के इक्वेशंस के अलावा Kirchhoff's Rules का भी यूज करना पड़ता है। यहाँ पे ये Kirchhoff's Rules बहुत ही यूजफुल होते हैं। Kirchhoff Rules बेसिकली दो है, there are two rules of Kirchhoff's rules. ये क्या है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन पहले एक बात समझ लेते हैं कि किसी भी सर्किट में जब आपको किरचॉफ लॉ लगाना होता है तो पहले आपको करंट का लेबलिंग करना पड़ता है इसमें, और ऐसे ही आपको पोटेंशियल का भी लेबलिंग करना पड़ता है। करंट का लेबलिंग यानी कि क्या, आपको सर्किट में करंट हर एक जगह पे ड्रॉ करना पड़ता है, यानी कि आ, किसी रजिस्टर में से, किसी बैटरी में से, किसी आ, दूसरे कंपोनेंट में से करंट किस डायरेक्शन में जा रहा है ये आपको ड्रॉ करना पड़ता है, और उसके पास आपको करंट I ऐसे लिखना पड़ता है, राइट। इसको कहते हैं करंट का लेबलिंग। ये करंट का लेबलिंग आप अपने तौर पे सोच के करते हो, मीन्स आप एज्यूम करते हो कि भाई करंट इस रजिस्टर में से करंट इस डायरेक्शन में जा रहा होगा, तो उस डायरेक्शन में आप करंट का एरो ड्रॉ करते हो और उसके पास में करंट I लिख देते हो। फिर अल्टीमेटली आप इसको डिटरमाइन करते हो, मीन्स के हम देखेंगे कि किरचॉफ रूल से करंट डिटरमाइन हो सकता है। अब ये जो करंट आपने डिटरमाइन किया है वो करंट अगर पॉजिटिव आता है तो करंट की जो एक्चुअल डायरेक्शन है रजिस्टर में से या किसी भी कंपोनेंट में से वो सही है, ठीक है। अगर करंट पॉजिटिव आता है तो आपने जो डायरेक्शन उसकी सजेस्ट की और जो एक्चुअल डायरेक्शन है वो दोनों सेम है, यानी कि आपने सही डायरेक्शन पसंद की है। लेकिन अगर ऐसा होता है कि करंट जो है वो नेगेटिव आ जाए तो समझ लीजिए कि करंट की जो एक्चुअल डायरेक्शन है वो आपने जो चूज की उसके अपोजिट डायरेक्शन में है, आपने जो एरो ड्रॉ किया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में दरअसल करंट पास हो रहा है। इसी तरह से किसी भी वोल्टेज सोर्स के लिए, सोर्स यानी कि जैसे कि आप कोई सेल ले लो या फिर कोई भी दूसरा इलेक्ट्रिकल पावर सोर्स ले लो, जैसे कि जनरेटर हो गया या और कुछ भी हो सकता है, तो इसमें आप पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स पहले तो डिसाइड करते हो और फिर उसमें करंट एक एरो की मदद से ड्रॉ करते हो।
आमतौर पे ये करंट जो ड्रॉ किया जाता है वो सेल के पॉजिटिव से बाहर निकलता है और नेगेटिव में अंदर एंटर होता है, ठीक है, पॉजिटिव से निकलता है और नेगेटिव में एंटर होता है। तो ऐसे सिचुएशन में इस सेल का पोटेंशियल डिफरेंस या फिर ऐसे कहें कि टर्मिनल वोल्टेज, मैंने आपको कहा था टर्मिनल वोल्टेज भी कहते हैं इसको, terminal voltage V is equal to epsilon minus I R equation होता है। ये इक्वेशन आपने आगे अभी पढ़ा है। यहाँ पे एप्सिलॉन यानी कि ई एम एफ और आई यानी कि करंट और स्मॉल आर यानी कि सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस। तो ऐसे सिचुएशन में जबकि सेल के पॉजिटिव में से करंट बाहर जा रहा है, तब उसके टर्मिनल पे, सेल के टर्मिनल पे टर्मिनल वोल्टेज जो है वो इस इक्वेशन से मिलता है, V is equal to epsilon minus I R. ये याद रखना। आगे इससे अपोजिट बात करनी है, इसलिए मैं वापस कह रहा हूं कि अगर सेल के पॉजिटिव में से करंट बाहर निकल रहा है तो सेल के दोनों टर्मिनल पे terminal voltage V is equal to epsilon minus I R होगा। ऐसा सेल डिस्चार्जिंग मोड में है ऐसे बोलते हैं, डिस्चार्जिंग। ये जो सेल है वो डिस्चार्ज हो रहा है, इसका डिस्चार्जिंग हो रहा है ऐसे बोलते हैं। देखिए हम बात कर रहे हैं कि सेल के पॉजिटिव टर्मिनल में से करंट बाहर आ रहा है और नेगेटिव टर्मिनल में से करंट अंदर जा रहा है। इस सिचुएशन में सेल के अंदर क्या होगा ये सोचिए। सेल के अंदर जो है करंट एन से पी की ओर जा रहा होगा, समझिए आप, नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर जा रहा होगा। देखिए सेल के बाहर क्या हो रहा है, करंट पॉजिटिव में से निकल रहा है, रजिस्टर में जा रहा है, दूसरी जगह पे भी कहीं जा रहा है और फिर नेगेटिव में से एंटर हो रहा है। लेकिन सेल के अंदर क्या होगा, सेल के अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है वो एन टू पी जा रहा होगा, नेगेटिव से पॉजिटिव में जा रहा होगा, ठीक है। अब अगर इससे अपोजिट केस है कि अगर करंट जो है वो सेल के अंदर पॉजिटिव से नेगेटिव में जा रहा है, सेल के अंदर कह रहा हूं, सेल के अंदर पॉजिटिव में से नेगेटिव में जा रहा है, यानी कि सेल के बाहर अगर आप सोचिए तो पॉजिटिव में से अंदर एंटर हो रहा है और फिर नेगेटिव से बाहर निकल रहा है। अगर ऐसी सिचुएशन है तो ऐसे में सेल का जो टर्मिनल वोल्टेज है वो आप V is equal to epsilon plus I R लिखोगे। इस सिचुएशन में सेल का चार्जिंग हो रहा है ऐसे बोलते हैं, cell is in a charging mode ऐसे बोलते हैं। V is equal to epsilon minus I R यानी कि सेल डिस्चार्ज हो रहा है, तब सेल के पॉजिटिव में से करंट बाहर निकलता है, और V is equal to epsilon plus I R तब सेल का चार्जिंग हो रहा है, तब पॉजिटिव में करंट एंटर होता है, ठीक है।
इसको मैं एक अलग फिगर से आपको समझा देता हूं। देखिए यहाँ पे मैं ये एक सेल ले रहा हूं, फिर ये कोई एक रजिस्टर है, यहाँ पे ये एक दूसरा सेल है और यहाँ भी एक कोई रजिस्टर है, ऑलराइट, और ये ऐसे जुड़ा हुआ है। अब जो पहला सेल है इसका ईएमएफ है सपोज के एप्सिलॉन वन और इंटरनल रेजिस्टेंस है आर वन, ये पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने दिखा दिया। और ये जो दूसरा सेल है इसका ईएमएफ है एप्सिलॉन टू और जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो आर टू। अब अगर यहाँ पे epsilon one is greater than epsilon two है तो आप समझिए कि करंट किस डायरेक्शन में रहेगा। देखिए एप्सिलॉन वन में से पॉजिटिव में से करंट ऐसे निकलेगा, राइट, इस तरह से, और एप्सिलॉन टू के पॉजिटिव में दरअसल करंट एंटर होगा, नेगेटिव से निकलेगा, रजिस्टर से पास होगा और यहाँ पे फर्स्ट बैटरी के नेगेटिव में एंटर होगा। इस तरह से दरअसल करंट पास होगा। अब यहाँ पे आप समझ लीजिए कि ये जो पहला सेल है उसके पॉजिटिव में से करंट निकल रहा है, राइट, ये पॉजिटिव में से करंट निकल रहा है और सर्किट से होते हुए नेगेटिव में एंटर हो रहा है। तो इस सेल के लिए, ये जो पहला सेल है इस सेल के लिए terminal voltage V one is equal to हो जाएगा epsilon one minus I R one, alright. जबकि ये दूसरा सेल है, इसको देखिए आप, इसमें क्या हो रहा है, दूसरे सेल में आप देख रहे हो कि करंट पॉजिटिव में एंटर हो रहा है और नेगेटिव में से बाहर जा रहा है, राइट। तो ऐसे में इस सेल के लिए जो टर्मिनल वोल्टेज होगा V two is equal to epsilon two plus I R two आएगा। ऐसे टर्मिनल वोल्टेज आपको लेना है, ठीक है। यहां पे एक और चीज समझ लीजिए, देखिए इस सेल के बाहर क्या हो रहा है कि पॉजिटिव में से करंट निकल रहा है, सर्किट में जा रहा है और नेगेटिव में एंटर हो रहा है। लेकिन सेल के अंदर क्या रहा, क्या हो रहा होगा, करंट नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहा होगा। और इस सेल में क्या हो रहा है, करंट पॉजिटिव में एंटर हो रहा है और नेगेटिव में से निकल के सर्किट में जा रहा है और पॉजिटिव में आ रहा है, ठीक है। लेकिन सेल के अंदर क्या हो रहा होगा, सेल के अंदर करंट पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा होगा। ये डिफरेंस देखा आपने, पहले सेल में सेल के अंदर नेगेटिव टू पॉजिटिव करंट जा रहा है, दूसरे सेल में सेल के अंदर पॉजिटिव टू नेगेटिव करंट जा रहा है। तो इस वजह से जो टर्मिनल वोल्टेज या फिर पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो इक्वेशन इस तरह से बदल जाएगा।
इन दोनों बातों को आप अच्छे से याद रखना, क्योंकि कई बार आपको सेल के साथ ये टर्मिनल वोल्टेज और उसकी डायरेक्शन के मुताबिक उसका इक्वेशन ये या फिर ये लगाना पड़ेगा। मैंने आपको बता दिया, आप ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पे जो पहला सेल है उसका डिस्चार्जिंग हो रहा है, इसका डिस्चार्जिंग हो रहा है, और जो दूसरा सेल है उसका चार्जिंग हो रहा है, ऐसे बोलते हैं। ऑलराइट, अब आगे बढ़ते हैं इसमें और सबसे पहले देखते हैं हम जंक्शन रूल। ये जंक्शन रूल, पहले जंक्शन क्या है ये समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप एक सर्किट देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे रजिस्टर्स और सेल्स जुड़े हुए हैं। ऐसी कॉम्प्लेक्स सर्किट को नेटवर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेटवर्क। अब इसमें ऐसा कोई भी पॉइंट जहां पे दो से ज्यादा कंडक्टर मिल रहे हो उसको कहते हैं जंक्शन। I repeat, ऐसा कोई भी पॉइंट जहां पे दो से ज्यादा कंडक्टर मिल रहे हो उसको कहते हैं जंक्शन। जैसे कि ये पॉइंट देखिए आप, इस पॉइंट पे एक, दो और तीन, ऐसे तीन कंडक्टर मिल रहे हैं तो इसको कहते हैं जंक्शन। फिर ये पॉइंट देखिए आप, एक, दो और तीन, तो इसको कहते हैं जंक्शन, राइट। मैं इसको जरा हाईलाइट कर देता हूं ताकि आपको याद रहे। ये ए जो है वो एक जंक्शन है और यहाँ पे डी जो है वो भी एक जंक्शन है। इसके अलावा दूसरे जो भी पॉइंट्स हैं वहाँ पे जंक्शन नहीं है, वहाँ पे सिर्फ दो कंडक्टर मिल रहे हैं। जैसे कि ये पॉइंट आप ले लीजिए तो यहाँ पे एक कंडक्टर है और ये दूसरा कंडक्टर है, तो ये जंक्शन नहीं है। जंक्शन यानी कि जहाँ पे दो से ज़्यादा कंडक्टर हो, ठीक है। अब ऐसे जंक्शन के लिए एक रूल है, क्या है ये समझ लेते हैं। At any junction the sum of the currents entering the junction is equal to the sum of currents leaving the junction. ये समझिए आप, किसी भी जंक्शन पे टोटल जितना करंट जंक्शन की ओर आ रहा होगा उतना ही टोटल करंट जंक्शन से दूर जा रहा होगा। ये बट ऑब्वियस सी बात है भाई। देखिए इस जंक्शन पे फोकस कीजिए, यहां पे I three जो है वो जंक्शन की ओर आ रहा है, I one junction से दूर जा रहा है और आई टू भी जंक्शन से दूर जा रहा है। यानी कि जंक्शन की ओर आने वाला टोटल करंट I three, junction से दूर जाने वाला total current I one plus I two. तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि I three is equal to I one plus I two.
राइट? ऑब्वियस है ये। यही है जंक्शन रूल। ये जो इक्वेशन हमने लिखा वो जंक्शन रूल के मुताबिक लिखा। ये रूल वैसे बट ऑब्वियस है, आप इसका प्रूफ दे सकते हो क्योंकि आप जानते हो कि there is no accumulation of charges at any junction और at any point in the line. देखिए, किसी भी लाइन में या किसी भी कंडक्टर में या किसी भी पॉइंट पे या किसी भी जंक्शन पे कभी भी चार्ज एक्यूमुलेट नहीं होता, चार्ज वहां पे जमा नहीं होता, राइट? तो सीधी सी बात है कि जैसे कि अगर हम ये जंक्शन ए सोचें तो ए की ओर जितना भी चार्ज आ रहा होगा उतना ही टोटल चार्ज ए से निकल जाएगा, क्योंकि ए के ऊपर कोई भी चार्ज एक्यूमुलेट नहीं होता, जमा नहीं होता। तो फिर टोटल आने वाला चार्ज और टोटल जाने वाला चार्ज सेम रहेगा और वो भी सेम टाइम में ही जाएगा। अब चार्ज पर यूनिट टाइम इसको कहते हैं करंट। तो फिर हम ये भी कह सकते हैं कि जितना करंट आ रहा होगा उतना ही टोटल करंट वहां से जंक्शन से जा रहा होगा, ठीक है। तो ये था जंक्शन रूल। अब दूसरा देखते हैं, वो है लूप रूल। पहले तो ये लूप क्या है ये जरा समझ लीजिए। देखिए, कंडक्टर से या कंपोनेंट से बनने वाला कोई भी क्लोज्ड सर्किट उसको कहते हैं लूप। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे ये एक लूप बन रहा है, यहाँ से यहाँ तक ऐसे लूप बन रहा है। वैसे ये भी एक लूप बन रहा है, ठीक है। वैसे इसको भी एक लूप कह सकते हो आप इस तरह से। तो इस तरह से यहाँ पे टोटल तीन लूप है, ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये बड़ा वाला थर्ड। तो कंडक्टर और कंपोनेंट से बनने वाली कोई भी क्लोज्ड सर्किट इसको कहते हैं लूप। अब इस लूप के लिए जो रूल है वो समझ लीजिए। The algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistors and cells in the loop is always zero. कुछ समझ में नहीं आया, राइट? समझाता हूं। देखिए, आप किसी भी एक लूप पे ऐसे ट्रैवल कीजिए, ठीक है। इस दौरान जितना भी पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा हो वो सब नोट डाउन करते जाइए और उस सभी का सम कीजिए, तो ये सम हमेशा जीरो हो जाएगा, ऐसे कहा है। जैसे कि आप इस H पॉइंट से शुरू करते हो और फिर इस रजिस्टर में से पास होते हो, तो इस दौरान रजिस्टर के अक्रॉस जो भी पोटेंशियल डिफरेंस आया वो आप लिख लीजिए। पॉजिटिव आए तो पॉजिटिव लिखिए, नेगेटिव आए तो नेगेटिव लिखिए। देखिए, अगर यहाँ पे पोटेंशियल कम है और यहाँ पे पोटेंशियल ज़्यादा है तो जब आप इस तरफ जा रहे हो तो पोटेंशियल इंक्रीज हुआ है, पोटेंशियल का डिफरेंस पॉजिटिव आएगा। तो इस तरह से हर एक रजिस्टर में से, हर एक सेल में से आप पास होइए और जो भी पोटेंशियल का डिफरेंस आता है वो आप नोट डाउन करते जाइए। पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव, नेगेटिव आता है तो नेगेटिव, और ऐसे करते करते आप वापस एच पॉइंट तक पहुंच जाइए।
तो इस दौरान आपने जितने भी पोटेंशियल डिफरेंसेस को ऐड किया है उसका टोटल सम जो है वो आपको हमेशा जीरो मिलेगा, ऐसा ये लूप रूल कह रहा है। अब पढ़िए तो समझ में आ जाएगा। The algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistor and cells in the loop is zero. इसको शॉर्ट में अगर पढ़ना है तो ऐसे पढ़िए, the algebraic sum of changes in potential around any closed loop is always zero. ठीक है, ये रूल भी बिल्कुल ऑब्वियस है क्योंकि देखिए पोटेंशियल यानी क्या, potential is work done on unit charge while bringing it from infinite to that particular point. ज्यादा लंबा हो गया, थोड़ा सा छोटा कर देता हूं। Potential is work done on unit positive charge, right. अब देखिए मैं अपनी ट्रैवल यहां से शुरू करता हूं, इस पॉइंट एच से, ठीक है। अब सपोज कि इस पॉइंट एच पे जो पोटेंशियल है वो है सपोज कि एक्स जितना। अब मैं यहां से ट्रैवलिंग शुरू करता हूं, यानी कि मैं यहां से ऐसे रजिस्टर में से पास होता हूं तो इसमें पोटेंशियल या तो बढ़ेगा या कम होगा, जो भी होगा मैं उसको लिखूंगा। फिर यहाँ से इस रजिस्टर में से मैं पास होऊंगा, फिर वहाँ भी पोटेंशियल बढ़ेगा या कम होगा वो मैं, वो मैं लिख दूंगा, यहाँ भी मैं लिख दूंगा। फिर इस सेल में से पास होऊंगा तब भी पोटेंशियल या बढ़ेगा या कम होगा तो वो मैं लिख दूंगा। और फिर वापस मैं एच पॉइंट पे आ जा रहा हूँ। तो अगर मैं वापस एच पॉइंट पे आ गया हूं तो as per the definition of energy, यहाँ की एनर्जी तो बदल नहीं गई होगी, यानी कि यहाँ पे work done on unit positive charge बदल नहीं गया होगा, यानी कि यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो बदल नहीं गया होगा, यानी कि यहाँ का पोटेंशियल वापस एक्स आ जाना चाहिए। तो इसका सीधा सा मतलब है कि इस ट्रैवलिंग के दौरान आप जितने भी पोटेंशियल के डिफरेंसेस को लोगे उन सभी का सम जीरो हो जाएगा, क्योंकि आपको x पहले मिल रहा है और वापस आखिर में भी x मिल जाता है। तो इस दौरान बीच में जो भी पोटेंशियल के डिफरेंसेस होंगे उनका टोटल सम जीरो होना ही चाहिए, राइट। तो इस तरह से ये लूप रूल जो है वो बहुत ऑब्वियस है। देखिए मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि ये जो जंक्शन रूल है ना, इसी को कहते हैं किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ या फिर फर्स्ट रूल। मैं इसको लिख देता हूं के वन, किरचॉफ्स लॉ वन। और ये जो लूप रूल है ना, इसको ही कहते हैं किरचॉफ्स सेकंड लॉ, के टू मैं लिख रहा हूं, ठीक है, के टू। अच्छा, अब ये जो फिगर है इसके लिए हम ये लूप रूल कैसे यूज करेंगे ये समझ लेते हैं। देखिए पहले ये जंक्शन रूल तो हमने ले लिया यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं बाहर ले लेता हूँ। अब देखिए हम यहाँ पे दो लूप चूज करने वाले हैं।
एक लूप होगा ये ए से लेके एच, एच से डी, डी से सी और सी से बी और बी से वापस ए पे। यानी कि जो पहला लूप है वो इस तरह से है, A H D C B और वापस ए पे। ठीक है, ये लूप हमारा पहला लूप है, इसके लिए हम लूप रूल अप्लाई करेंगे। और दूसरा हम लेने वाले हैं वो ऐसे है, ए से एच, एच से डी, डी से फिर यहाँ पे ई, ई से फिर यहाँ पे एफ और एफ से यहाँ पे ए। ठीक है, ये लूप भी मैं लिख लेता हूँ। जो दूसरा लूप है वो है ए एच डी ई एफ और वापस ए लूप। ठीक है, इसके लिए भी हम लूप रूल अप्लाई करेंगे। जैसे कि हमने बात की कि किसी भी लूप पे लूप रूल अप्लाई करने के लिए हमें उसका पोटेंशियल डिफरेंस जो भी आ रहा है वो लिखते जाना है। अब इसके लिए पहले एक थोड़ी सी कसरत आपको करनी पड़ेगी, वो मैं आपको समझाता हूं। देखिए, पहले ये रजिस्टर देखिए आप, ये रजिस्टर, ये 30 ओम्स का जो रजिस्टर है इसमें से करंट ऐसे पास हो रहा है, देख रहे हो आप, ये करंट ऐसे पास हो रहा है। मैं यहाँ भी करंट ड्रॉ कर देता हूं। ये जो करंट है वो I one current है, तो करंट ऐसे पास हो रहा है। अब रजिस्टर में हमेशा एक बात याद रखिए, जब करंट पास हो रहा है तो जिस टर्मिनल में करंट एंटर हो रहा है वो हमेशा पॉजिटिव होता है और जहां से करंट बाहर निकल रहा है वो हमेशा नेगेटिव होता है। ये मैं कह रहा हूं रजिस्टर के लिए। रजिस्टर में पहले टर्मिनल पे हमेशा पॉजिटिव और दूसरे पे हमेशा नेगेटिव होता है और इस तरह से ये पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस होता है। और आप जानते हो कि रजिस्टर का पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा I R जितना होता है, आई यानी कि करंट और आर यानी कि उसका रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे करंट है I one और रेजिस्टेंस है 30, तो ये हो जाएगा 30 I one जितना पोटेंशियल डिफरेंस। ठीक है, अच्छा अब इस रजिस्टर को देखिए, यहाँ पे करंट ऐसे जा रहा है, ये I three यहाँ पे दिखाया है ना, तो यहाँ भी I three ऐसे ही होगा। मैं वहां भी I three को जरा दिखा देता हूं आपको ऐसे, ये I three ऐसे ही होगा। ठीक है, तो अगर करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है तो जैसे कि अभी हमने बात की, पहला टर्मिनल पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव होगा। सेम ये जो वन ओहम है उसमें भी पहला टर्मिनल पॉजिटिव और जो दूसरा टर्मिनल है वो नेगेटिव होगा। फिर ये नीचे का जो रजिस्टर है उसको भी देखिए, इसमें करंट ऐसे जा रहा है, ये आई टू करंट ऐसे जा रहा है, राइट। तो इसमें भी पहला टर्मिनल पॉजिटिव और दूसरा टर्मिनल नेगेटिव होगा। फिर ये 20 ओहम है, इसमें भी ये पहला टर्मिनल पॉजिटिव और ये ऊपर का जो टर्मिनल वो दूसरा है तो वो नेगेटिव होगा। अच्छा, बैटरी में आपको करंट के बारे में कुछ नहीं सोचना, बैटरी में तो सीधी सी बात है ना, जो पॉजिटिव है वो पॉजिटिव और जो नेगेटिव है उसको नेगेटिव लिख देना है। बैटरी का जो लंबा टर्मिनल है वो पॉजिटिव और जो छोटा टर्मिनल है वो हमेशा नेगेटिव होता है। ठीक है, अब एक और चीज समझ लीजिए, जैसे कि मैं ये रजिस्टर ले रहा हूं, अब इसमें मैं अगर ऐसे ट्रैवल करता हूं, देखिए ऐसे इस तरफ, तो मैं पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर जा रहा हूं, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस कम होगा। पोटेंशियल कम हो रहा है ना यहाँ पे, तो पोटेंशियल डिफरेंस नेगेटिव आएगा, और वो कितना आएगा, I three into forty, यानी कि फोर्टी I three. तो मुझे अगर यहां से यहां तक जाना है, ऐसे जाना है, तो मुझे लिखना पड़ेगा minus forty I three, alright. लेकिन अगर मैं ऐसे जा रहा हूं तो मुझे लिखना है plus forty I three, alright. अच्छा, बैटरी में या सेल में ऐसा कुछ सोचना ही नहीं है। सेल में आपको सीधा देखना है। अगर आप इस तरफ जा रहे हो, इस तरफ, तो आप पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हो, यानी कि पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है। और कितना डिक्रीज हो रहा है, 45, तो आपको लिखना है माइनस फोर्टी फाइव, सिंपल। अगर आप इस तरफ आ रहे हो तो नेगेटिव से पॉजिटिव पे आ रहे हो तो प्लस फोर्टी फाइव, सिंपल। अब इतनी इंफॉर्मेशन के साथ हम इन दोनों लूप के लिए हमारा लॉ जो है वो अप्लाई करते हैं। अब देखिए, हम शुरू कर रहे हैं पॉइंट ए से। आप देख रहे हो ये पॉइंट ए है। पॉइंट ए से मुझे जाना है ऐसे एच की ओर। तो देखिए करंट की डायरेक्शन में मैं जा रहा हूं, यानी कि मैं पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहा हूं, तो मुझे पोटेंशियल माइनस लेना पड़ेगा। कितना माइनस, थर्टी इंटू I one. तो मैं पहले लिख देता हूं minus thirty into I one. अब आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहां से जा रहा हूं, ये तो एक कंडक्टर है तो इसमें कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं आएगा। अब आप यहां से यहां जा रहे हो ऐसे डी से लेके सी तक, तो आप सेल में से नेगेटिव से पॉजिटिव पे जा रहे हो, तो पोटेंशियल बढ़ रहा है। कितना बढ़ेगा, 45। तो मैं लिखूंगा यहां पे प्लस फोर्टी फाइव, ठीक है। अब आगे बढ़िए। अब आप यहां पे आ रहे हो रजिस्टर में, तो आप पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर जा रहे हो, यानी कि पोटेंशियल डिक्रीज होगा। तो अगर डिक्रीज हो रहा है तो कितना होगा, यहाँ पे देखिए करंट जो है वो I three होगा, ये I three पूरे में I three रहेगा यहाँ पे, तो I three into one और डिक्रीज करना है तो माइनस I three, ये हो जाएगा माइनस I three. आगे बढ़िए। अब यहां भी ऐसे ही होगा, आप पॉजिटिव से नेगेटिव में जाओगे तो minus forty into I three, मैं लिख रहा हूं minus forty into I three. अब आप वापस ए पॉइंट पे पहुंच गए हो तो इसका टोटल एडिशन जीरो हो जाएगा। ये हो गया लूप रूल। ऐसा ही दूसरा लूप रूल हम लगाते हैं दूसरे लूप के लिए। चलिए इसको शुरू करते हैं। अब हमें ए से एच की ओर जाना है, ए से एच की ओर, तो इसमें तो पहले जैसे लिया था वही लेना है हमें। क्या लेना है, माइनस थर्टी I one, ठीक है। फिर आप जा रहे हो यहां से एच से डी की ओर, तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, कंडक्टर है। फिर आप जा रहे हो डी से ई की ओर, ऐसे डी से ई की ओर, तो आप नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर जा रहे हो, तो यानी कि पोटेंशियल इंक्रीज होगा। कितना होगा, ये है रजिस्टर 20 और इसका करंट देखो ये होगा, ये आई टू, तो ट्वेंटी I to जितना पोटेंशियल इंक्रीज होगा। तो मैं लिखूंगा प्लस twenty I two. Alright, अब आगे बढ़ते हैं हम। अब हम ई से लेके एफ तक आ रहे हैं ऐसे। अब यहाँ पे आप नेगेटिव से पॉजिटिव में जा रहे हो तो ऐसे में पोटेंशियल बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा? वन इंटू आई टू, यानी कि सिंपली आई टू जितना पोटेंशियल बढ़ेगा, तो ये प्लस आई टू। फिर आप आगे इस सेल में, सेल के पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर जा रहे हो तो पोटेंशियल कम होगा। कितना कम होगा? एटी जितना कम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस एटी। और वापिस आप पहुंच रहे हो पॉइंट ए पे, यानी कि इन सभी का टोटल सम हो जाएगा zero as per loop rule. तो इस तरह से आपको लूप रूल अप्लाई करके ये इक्वेशन मिल रहा है और दूसरा ये भी इक्वेशन मिल रहा है। अब इस इक्वेशंस को यूज करके हम इसमें से अननोन करंट फाइंड कर सकते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड कर सकते हैं, रेजिस्टेंस भी फाइंड कर सकते हैं। ये सब कुछ कैसे करना है वो बाद में देखेंगे, लेकिन आपको ये लूप रूल और ये, अ, जंक्शन रूल कैसे अप्लाई करना है वो मैंने आपको यहाँ पे समझाया। देखिए जो इक्वेशन हमने डिराइव किया है वही इक्वेशन यहाँ पे आपको टेक्स्ट बुक में भी दिया है। देखिए यहाँ पे ये minus thirty I one minus forty one I three plus forty five is equal to zero, वही है ना ये माइनस थर्टी आई वन और ये हो जाएगा minus forty one I three plus forty five is equal to zero. और दूसरा इक्वेशन देख लीजिए, minus thirty I one plus twenty one I two minus eighty is equal to zero. तो यहाँ भी वही है ना हमारे पास, माइनस थर्टी आई वन और ये हो जाता है plus twenty one I two minus eighty is equal to zero. ठीक है, अब इसके बाद के लेक्चर में हम थोड़े से जो इलस्ट्रेटेड न्यूमेरिकल्स हैं उसको सॉल्व करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। मैं आपको बता दूं कि इसके सभी क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रखी है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं।